देश में लोकसभा चुनावों से पहले एक और चुनाव होना है और ये चुनाव है उच्च सदन यानी कि राज्यसभा का। राज्यसभा में Modi Sarkar को उम्मीद थी कि लोकसभा की तरह वो राज्यसभा में भी बहुमत हासिल करेगी, लेकिन बहुमत तो दूर, पार्टी के लिए जो सीटें हैं उन्हें बचाना भी बड़ी चुनौती दिखाई दे रही है। साथ ही ये भी साफ हो गया है कि पार्टी को अगले साल यानी कि 2024 में भी बहुमत नहीं मिलेगा। तो कैसे संसद में कमजोर पड़ी BJP, देखते हैं ये रिपोर्ट।
Modi Sarkar को केंद्र में 10 साल पूरे होने वाले हैं। सरकार का दूसरा कार्यकाल समाप्त होने वाला है, लेकिन Modi Sarkar दूसरे कार्यकाल में भी राज्यसभा में बहुमत हासिल नहीं कर पाई और न ही ऐसा होता दिखाई दे रहा है। उल्टा उच्च सदन में पार्टी को बड़ा झटका लगता दिखाई दे रहा है। दरअसल अप्रैल में राज्यसभा के छप्पन सदस्यों का कार्यकाल समाप्त होने वाला है। ऐसे में इन सीटों के लिए मार्च में चुनाव कराया जाएगा। इस समय राज्यसभा की दो सौ उनतालीस सीटों में से BJP के पास तिरानवे सीटें हैं, यानी बहुमत से 27 सीटें कम हैं। और सबसे बड़ी बात, जिन छप्पन सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो रहा है उसमें सबसे ज्यादा 30 सदस्य BJP के हैं। ऐसे में BJP के लिए सबसे बड़ी चुनौती अपनी सीटों को बचाने की होगी, क्योंकि देश की विधानसभा में जो गणित है उसमें BJP को जबरदस्त नुकसान होता दिखाई दे रहा है। BJP के लिए 30 सीटें फिर से जीतना आसान नहीं माना जा रहा है, तो दूसरी ओर इस बार कांग्रेस की स्थिति में सुधार तय माना जा रहा है। खासतौर पर Telangana में पार्टी को मिली जीत के बाद उसकी सीटों की संख्या में दो का इजाफा होना तय माना जा रहा है, जबकि मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में BJP को मिली जीत पर राज्यसभा सीटों पर कोई असर नहीं दिखेगा। उल्टा राजस्थान में उसे नुकसान ही हो जाएगा, क्योंकि चुनाव हो रहा है और वो 2018 में चुने गए सांसदों की सीटों पर होगा। और 2018 में जब चुनाव हुआ था तो इन तीनों ही राज्यों में BJP की ही सरकार थी, यानी राज्यसभा में BJP की सीटें कम होंगी तो कांग्रेस की सीटें बढ़ेंगी। सबसे बड़ी बात, अप्रैल में होने वाले राज्यसभा चुनावों के बाद BJP उच्च सदन में बहुमत तो दूर, जो स्थिति अभी है वो बचाने में कामयाब हो पाएगी, इसी पर सवाल उठ रहे हैं। यानी Modi Sarkar के दूसरे कार्यकाल में उसे बहुमत मिलता नहीं दिख रहा है। और ये भी तय है कि 2024 ही नहीं 2026 में BJP राज्यसभा में बहुमत हासिल नहीं कर पाएगी। db live ki report.